हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और हम बात करेंगे किसके बारे में दोस्तों, KRN heat exchanger IPO के फाइनल या फिर कहूँ तो डे थर्ड ऑफ सब्सक्रिप्शन के बारे में। कितना दोस्तों ओवरऑल सब्सक्राइब हो पाया ये इशू, इसके बारे में इस Video में समझेंगे। अलॉटमेंट के चांसेस क्या रहने वाले हैं ये हम समझेंगे, तो Video को आप लोग पूरा ज़रूर देखना। सो फ्रेंड्स, दस रुपये की इसकी फेस वैल्यू थी, करीबन दो सौ नौ से दो सौ बीस का कंपनी ने प्राइस बैंड रखा था। अगर वो खुश नसीब होते हैं जिसको आपको अलॉटमेंट मिलता है तो ये बात ध्यान रखिएगा, टू हंड्रेड एंड ट्वेंटी का आपको एक शेयर मिलेगा, पैंसठ शेयर कुल मिलाकर मिलते हुए नजर आएंगे। थ्री फोर्टी वन करोड़ का इशू था। ये सारी इन्फॉर्मेशन तो आपको पता ही है। तो चलिए सीधे समझते हैं कितना आखिरी दिन पैसा आया है। सो फ्रेंड्स, कल तक अगर आप इशू को देखेंगे जो रिस्पांस मिला था, Q I B category subscribe हुई थी तीन गुना, H N I category subscribe हुई थी एक सौ छत्तीस गुना, रिटेल कैटेगरी 56 टाइम्स, तो कुल मिलाकर 58 टाइम्स ये इशू हमको सब्सक्राइब होता हुआ दिखा था विद इन टू डेज, राइट। दो दिनों में अगर इशू 58 टाइम सब्सक्राइब हो रहा है तो आप समझ सकते हैं कि इशू के अंदर कितना दम है, इशू को कितना अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। नो डाउट साइज़ भी इशू का स्मॉल है, इसमें कोई डाउट नहीं है, बट द थिंग इज़ कि सब्सक्रिप्शन तो अच्छा निकल कर आ रहा है, ये बात हमको साफ साफ समझ में आ गई थी। आखिरी दिन देखना ये ज़रूरी था कि हमको बेसिकली क्यू आई बी के द्वारा कितना पैसा आता हुआ दिखता है और बाकी रिटेल एच एन आईज कितना लगाते हैं वो तो ठीक ही है, लेकिन स्पेसिफिक होता है क्यू आई बी का पैसा। तो कितना पैसा है क्यू आई बी का, चलिए शुरू करते हैं। तो वो क्यू आई बी जिन्होंने सिर्फ तीन गुना इशू को दोस्तों सब्सक्राइब किया था, आखिरी दिन आते आते ये 253 टाइम्स, जी हाँ, हमको होता हुआ दिखा। इतना ज़्यादा पैसा दोस्तों बेसिकली क्यू आई बी का आता हुआ दिख रहा है। 253 times Q I B portion overall subscribe हुआ है। मैसिव पैसा क्यू आई बी का आया है। Thirty one lakh seven thousand share offer किए गए थे, बट आप देखिए कितने शेयर्स के लिए एप्लीकेशन आती है, seventy eight crore sixty three lakh seven hundred and ten shares. कुल मिलाकर क्यू आई बीज ने इस इशू के अंदर दोस्तों close to seventeen thousand three hundred crore rupees लगाए। अब कोई कह सकता है कि सत्रह हज़ार तीन सौ करोड़ तो बहुत कम है, बट अगर आप इन टर्म्स ऑफ सब्सक्रिप्शन देख रहे हैं तो ये ढाई सौ गुना है, ढाई सौ गुना, राइट। ढाई सौ गुना कौन सा आपने आखिरी में Q I B portion subscribe होता हुआ देखा था, आपको भी याद नहीं होगा, क्योंकि इतना शानदार सब्सक्रिप्शन है बेसिकली जो हमको आता हुआ दिखा है। तो no doubt Q I B category ने बहुत दमदार इशू को भरा है। देन दोस्तों एच एन आई कैटेगरी आती है जो करीबन 428 टाइम सब्सक्राइब होती हुई नजर आई। ये बात बिल्कुल मज़ेदार मैं कह सकता हूँ कि एच एन आई का पैसा आपको क्यू आई बी से ज़्यादा आता हुआ दिखा है। कुल मिलाकर बाईस हज़ार पाँच सौ बारह करोड़ जो है वो बेसिकली दोस्तों हमको एच एन आई से पैसा आता हुआ दिखा है। Twenty three lakh eighty seven thousand as a whole H N I को ऑफर किए गए थे, जिसका हमने एक सौ दो करोड़ शेयर के लिए बेसिकली जो एप्लीकेशन है वो आता हुआ दिख गया। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर डेटा आता है कि अलॉटमेंट कितने में से कितनों को मिलेगा। तो इसमें अगर मैं बात करता हूँ बिग एच एन आई से, तो देखिए big H N I category पहले दिन जिस तरीके से सब्सक्राइब हुई थी, लग रहा था कि पैसा शानदार आएगा। जी हाँ, आखिरी दिन तक 445 टाइम्स एच एन आईज ने इस इशू को भर दिया। कुल मिलाकर fifteen lakh ninety one thousand share offer किए गए थे, जिसके सामने दोस्तों seventy crore eighty seven lakh one thousand six hundred ninety five shares के लिए एप्लीकेशन आया। कुल मिलाकर जो बिग एच एन है उन्होंने 15,591 करोड़ रुपीस इस इशू में लगाए, जो अपने आप में बहुत ज़्यादा शानदार था। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन यही कि बिग एच एन आई में कितने में से कितनों का अलॉटमेंट मिलेगा। तो अगर आपने बिग एच एन आई कैटेगरी के अंदर पैसा लगाया है तो ये बात ध्यान रखिएगा, आपकी अलॉटमेंट आने के चांसेस है हर 89 में से एक व्यक्ति के। कैसा कैसे निकाला ये? 445 को दोस्तों डिवाइड कर दिया मैंने 5 से। क्यों डिवाइड किया? बिकॉज ये बात हमेशा बात ध्यान रखिएगा, 10 लाख की बिड ज़रूर है, बट आपको शेयर्स कितने मिलेंगे? 2 लाख प्लस के, यानी जितने बेसिकली स्मॉल चैनल को मिल रहे हैं उससे थोड़े बहुत ज़्यादा मिल जाते हैं कभी कभार, लेकिन इसमें तो उससे ज़्यादा नहीं मिलेंगे। 2 लाख जितने यहाँ पे बेसिकली स्मॉल चैनल को शेयर मिलेंगे उतना आपको मिलेगा, बस आपको चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं क्योंकि डिवाइड बाय 5 हो जाता है। तो बिल्कुल यहाँ पर अगर आपने पैसा लगाया है बिग एच एन आई के अंदर तो हर 89 में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट जो है वो बेसिकली मिलने वाला है। नो डाउट चांसेस बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत ब्राइट नहीं है, बट कह सकता हूँ कि सबसे ज़्यादा चांसेस बिग एच एन आई के अंदर ही लग रहे हैं। देन आते हैं स्मॉल एच एन आई पे। 395 टाइम दोस्तों small H N I portion subscribe होता हुआ देखने को मिला है, मतलब एक्सपेक्टेशन से भी बियॉन्ड सब्सक्रिप्शन ओवरऑल आया है। Seven lakh ninety five thousand share offer किए गए थे, जिसका हमने thirty one crore forty five lakh share के लिए एप्लीकेशन आई। कुल मिलाकर 6,920 करोड़ रुपए जो है वो बेसिकली हमको आते हुए नजर आए किससे? स्मॉल एच एन आई से, राइट। तो स्मॉल एच एन आई कैटेगरी इतनी शानदार सब्सक्राइब हुई है। स्मॉल एच एन आई में तो सिंपल सी बात है, जितना सब्सक्राइब हुआ है उतने में से एक को मिलेगा, तो 395 में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट लगने वाला है, सिंपल सी बात है। जितना सब्सक्राइब होता है उतने में से दोस्तों एक व्यक्ति को अलॉटमेंट मिल जाता है। तो अगर आपने स्मॉल एच एन आई कैटेगरी के अंदर पैसा लगाया है तो आपको स्मॉल एच एन आई में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट मिलता हुआ नजर आएगा, ये आपको पता होना चाहिए। अब आते हैं दोस्तों जो सबसे इंपॉर्टेंट कैटेगरी है जिसमें नो डाउट मेजरली लोगों ने लगाया है, वो है दोस्तों रिटेल। और रिटेल कितना सब्सक्राइब होता हुआ दिखा है, चलिए अब इसके ऊपर आ जाते हैं। देखिए रिटेल पोर्शन 94 टाइम्स कुल मिलाकर सब्सक्रिप्शन लाता हुआ दिखा है, बट ये है टोटल जो है in terms of shares, application नहीं। 94 टाइम्स का मतलब कितना है कि दोस्तों कुल मिलाकर fifty four lakh ninety eight thousand share offer किए गए थे, जिसके सामने करीबन 51 करोड़ 68 लाख 88 थाउजेंड शेयर के लिए एप्लीकेशन आई। कुल मिलाकर रिटेल ने 11,370 करोड़ रुपए लगा दिए, मतलब बहुत ज़्यादा लगा दिए। इतना ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं होती है रिटेल से कि छोटे मेन बोर्ड इशू के अंदर लगाए, लेकिन इतना पैसा आ गया। बिकॉज मैं आपको कल भी बता रहा था कि सिंपल सी बात है, जिस तरीके से एक मोमेंटम क्रिएट होता हुआ नज़र आया है, जो बजाज फाइनेंस का IPO आया, उससे जो लोग पहले IPO में नहीं लगा रहे थे अब वो सब IPO में बेसिकली लगाते हुए दिख रहे हैं। एंड वही डेफिनेटली यहाँ पर अभी अगर आप देखेंगे तो हो रहा है और बढ़िया है जो भी है। बट अब सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि अगर आपने रिटेल कैटेगरी में पैसा लगाया है तो आपकी अलॉटमेंट आने के चांसेस कितने हैं, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन होगा। तो इसके बारे में आप देखिए बात करते हैं। तो देखिए जो ओवरऑल जो एप्लीकेशन आई है वो कितनी है, वो है दोस्तों six one two five three five three.
कई जगह पे थोड़ी बहुत ज़्यादा है, मतलब कई जगह पे 6141 भी है, बट ओवरऑल ठीक है, इतनी एप्लीकेशन है। इसको दोस्तों मल्टीप्लाई कर दीजिए बाय कितने शेयर, 65, ये होगा। इससे जो भी वैल्यू आएगी ना उसको फिर डिवाइड करिएगा इससे fifty four lakh ninety eight thousand three hundred thirty. तो उसके बाद जो वैल्यू आती है वो मोटा मोटी 72.41 आती है, बट इसको मैं राउंड ऑफ करके 73 ले लेता हूँ बिकॉज हो सकता है काफ़ी यहाँ पर अभी एप्लीकेशन हो सकता है नहीं गिनी गई हो। तो मोटा मोटी क्या है रिटेल के अंदर 94 नहीं, हर 73 में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट लगेगा। ऐसा क्यों? बिकॉज देखिए काफ़ी लोग होते हैं जो ज़्यादा एप्लीकेशन लगा देते हैं। अब जो ज़्यादा एप्लीकेशन लगा रहा है या उसको पता होना चाहिए application sorry number of shares, एक लॉट ही रिटेल में मिलेगा अलॉटमेंट। अगर आपने यहाँ पर दो लॉट भी लगाए तब भी आपको एक ही मिलेगा, दस भी लगाए तब भी एक ही मिलेगा, अगर अलॉटमेंट मिल रहा होगा तो। उससे होता क्या है, देखिए काफ़ी लोगों को लगता है कि दस लॉट में लगा देता हूँ तो मेरे चांसेस बढ़ जाएंगे, ऐसा नहीं होने वाला है। अगर आपने यहाँ पे दस लॉट लगाए तब भी आपको एक लॉट मिलेगा रिटेल के अंदर, राइट। तो इसीलिए जो नंबर ऑफ शेयर्स होते हैं वो बढ़ जाते हैं, लेकिन एप्लीकेशन तो एक ही नहीं जाती है, इसलिए एप्लीकेशन से हम सब्सक्रिप्शन निकालते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों रिटेल के अंदर अलॉटमेंट मिलने वाला है, यानी मोटा मोटी हर सेवेंटी टू सेवेंटी थ्री में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट लगेगा। टोटल मिलाकर आप देख सकते हैं 211 गुना दोस्तों ये इशू सब्सक्राइब होता हुआ नजर आया, मतलब करीबन इक्यावन हज़ार करोड़ रुपए आ गए। मैसिव पैसा जो है इस छोटे से इशू को मिलता हुआ नजर आया। इशू ने बहुत दमदार दोस्तों पैसा रिसीव किया, इसमें कोई डाउट नहीं है। अलॉटमेंट कब आएगा? अलॉटमेंट दोस्तों मंडे को इस इशू का आता हुआ नजर आएगा, राइट। मंडे को इस IPO का अलॉटमेंट है, यानी तीस तारीख को आपको पता चलेगा कि आपको अलॉटमेंट मिला है या नहीं मिला है। अलॉटमेंट के ऊपर एक सेपरेट Video बना दूंगा ताकि आप चेक कर सके कि किस तरीके से हमको अलॉटमेंट मिलेगा, राइट। बाकी लिस्टिंग इसकी कब तक होगी? लिस्टिंग होगी ऑन वेडनेसडे। वेडनेसडे को ये लिस्ट होता हुआ नजर आएगा। तो अभी तो डेफिनेटली टाइम है क्योंकि संडे आ चुका है, सैटरडे आ चुका है, इसलिए टाइम जो है वो बेसिकली बढ़ गया है। अदरवाइज़ अगर आ, बीच में नहीं आता तो अभी आपको कल तक अलॉटमेंट पता चल जाता, बट क्योंकि सैटरडे संडे आ गया तो डेफिनेटली अब मंडे को हमको पता चलेगा कि यहाँ पर आपको अलॉटमेंट मिला है नहीं मिला है, और वेडनेसडे को इसकी लिस्टिंग होती हुई नजर आएगी। बाकी जो अभी दोस्तों ग्रे मार्केट है थोड़ी बहुत गिरावट है, बट स्टिल 122% है। मतलब अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मुझे लगता है कि 100% ऊपर अगर लिस्ट होता है तो बढ़िया लिस्टिंग मान जाएगी, बट हाँ 122 123% ऊपर लिस्टिंग थोड़ी सी एक्सपेक्टेशंस मुझे नहीं लगती है, थोड़ी सी अनएक्सपेक्टेड लगती है। अगर हाँ इतनी ऊपर होती है तो बात अलग है। नो डाउट मैसिव पैसा आता हुआ देखने को मिला है from all of the category, right. बहुत अच्छा पैसा जो है वो बेसिकली हर कैटेगरी में लगा है, जो अपने आप में आ, शानदार है, राइट। तो देखते हैं अब होता क्या है। बाकी दोस्तों इस Video में इतना ही था, होपफुली आपको Video बढ़िया लगा होगा। आप लोग मुझे बताइए कि आपने KRN Heat Exchanger में कितनी एप्लीकेशन लगाई है, एक दो तीन कितनी एप्लीकेशन लगाई। मैं एप्लीकेशन की बात कर रहा हूँ, नंबर ऑफ लॉट की नहीं। तो बताइएगा आप लोग comment सेक्शन में, और आपको क्या लगता है कितने ऊपर लिस्ट हो सकता है ये बताइए comment सेक्शन में। Thank you friends for watching this video.